दोस्तों, गर्मियों में हम सभी को ठंडी चीज़ें खाने पीने का मन करता है। ऐसे में हम अक्सर फ्रिज के ठंडे पानी या कोल्ड ड्रिंक का सेवन करते हैं, लेकिन आप चाहें तो इन चीज़ों के बजाय गन्ने का जूस पी सकते हैं। गन्ने का जूस न सिर्फ प्यास बुझाने का काम करता है, बल्कि आपको स्वस्थ रखने में भी मदद कर सकता है। गन्ने का जूस पोषक तत्वों से भरपूर होता है, जिसमें calcium, iron, potassium, magnesium, phosphorus और एंटीऑक्सीडेंट जैसे गुण पाए जाते हैं, जो शरीर के लिए बहुत ही फायदेमंद होते हैं। इसकी तासीर ठंडी होती है, इसीलिए गर्मियों में इसे पीने से शरीर को ठंडक मिलती है। गन्ने का जूस पीने से शरीर हाइड्रेट रहता है और इंस्टेंट एनर्जी मिलती है। इसमें मौजूद पोषक तत्व शरीर की इम्यूनिटी को मजबूत करने में मदद करते हैं, जिससे कई बीमारियों से बचाव होता है। तो आइए इस Video में हम लोग जानते हैं कि गन्ने के रस पीने के क्या-क्या फायदे होते हैं। Video बहुत इंफॉर्मेटिव होने वाली है, समझने के लिए Video के साथ अंत तक बने रहें। Video पसंद आती है तो प्लीज Video को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। पहली बार चैनल पर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि इस तरह की तमाम वीडियोस मैं लेकर के आता रहता हूं। आइए दोस्तों समझते हैं सबसे पहला फायदा इम्यूनिटी को बूस्ट करने के लिए। गन्ने का जूस पीने से हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता भी मजबूत होती है। अक्सर कमजोर इम्यूनिटी सिस्टम की वजह से हम आसानी से बीमारियों की चपेट में आ जाया करते हैं। ऐसे में गन्ने का जूस पीने से हमारी इम्यूनिटी मजबूत होगी, जिससे हम कई बीमारियों से खुद को दूर रख सकते हैं। कई रिसर्च में यह सामने आया है कि गन्ने में मौजूद हेपाटोप्रोटेक्टिव और एंटीऑक्सीडेंट गुण प्रतिरोधक क्षमता को मजबूत करने के साथ ही बैक्टीरियल व वायरस संक्रमण से बचाने में भी मदद करते हैं। इसीलिए इम्यूनिटी को बूस्ट करने के लिए आप गन्ने का जूस जरूर पिएं। इसके बाद है पीलिया के लिए। आयुर्वेद के अनुसार गन्ना पीलिया के लिए सबसे अच्छे उपचारों में से एक है। यह आपके लीवर को डिटॉक्स करके मजबूत बनाने में मदद करता है। दरअसल गन्ने के रस में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट्स लीवर से विषैले पदार्थ को बाहर निकालने में मदद करता है, जिससे हमारा लीवर इन्फेक्शन से हमेशा बचा रहता है। गन्ने के रस में बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट गुण पाए जाते हैं, जो लीवर को संक्रमित होने से बचाने का काम करते हैं। यह बिलीरुबिन के स्तर को नियंत्रण में बनाए रखने में मदद करता है। पीलिया शरीर में प्रोटीन को भारी मात्रा में तोड़ता है और रक्त में बिलीरुबिन की मात्रा को बढ़ाने का काम करता है और गन्ने का रस खोए हुए प्रोटीन की मात्रा को तेजी से पूरा करने में मदद करता है। इसके अलावा अगला फायदा है शरीर में एनर्जी के लिए। शरीर में एनर्जी बनाए रखने के लिए कार्बोहाइड्रेट बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। ऐसे में अगर आप अपने शरीर में एनर्जी को बनाए रखना चाहते हैं तो गन्ने के रस का सेवन आपके लिए बहुत ही लाभकारी हो सकता है। दरअसल गन्ने में भरपूर मात्रा में कार्बोहाइड्रेट भी पाया जाता है, जो आपके शरीर में एनर्जी देने का काम करता है। साथ ही यह शरीर को ज़्यादा समय तक हाइड्रेट रखने में मदद भी करता है। इसीलिए गर्मियों में बहुत ही ज़्यादा आपके लिए फायदेमंद हो सकता है।
इसके अलावा अगला जो फायदा है वो है त्वचा के लिए। एंटीऑक्सीडेंट तत्वों से भरपूर यह गन्ने का रस हमारी त्वचा के लिए भी बहुत ही फायदेमंद हो सकता है। गन्ने का रस पीने से न केवल फ्री रेडिकल्स का असर कम होता है, बल्कि यह हमें सूर्य से आने वाली खतरनाक यूवी किरणों से भी बचाने का काम करता है। इसके अलावा असमय आने वाली झुर्रियों से भी यह निजात दिलाने का काम करता है। साथ ही गन्ने का रस पीने से स्किन चमकदार बनती है और किल मुहासे भी दूर होते हैं। इससे अगला है कैंसर से बचाव। बहुत ही कम लोग यह जानते होंगे, गन्ने के रस में कई ऐसे गुण पाए जाते हैं जो हमें कैंसर से बचाने का काम करते हैं। गन्ने के रस में मौजूद पोषक तत्व प्रोस्टेट और ब्रेस्ट कैंसर की संभावना को काफी हद तक कम कर देते हैं। इससे अगला जो फायदा है वो है हड्डियों के लिए। गन्ने का जूस पीने से हड्डियां मजबूत बनती हैं। इसमें कैल्शियम, मैग्नीशियम और फास्फोरस जैसे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो हड्डियों को मजबूती प्रदान करते हैं। रोजाना गन्ने का जूस पीने से हड्डियों में दर्द और ऑस्टियोपोरोसिस जैसी समस्याओं से आपको बहुत ही जल्द राहत मिल सकती है। इसके बाद अगला फायदा है वो है डायबिटीज के लिए। आप सभी लोगों को ये जरूर पता होगा कि गन्ने में शुगर की मात्रा ज्यादा होती है, जो डायबिटीज के मरीजों के लिए नुकसानदायक हो सकती है, क्योंकि गन्ने का रस पीने से आपके शरीर में शुगर की मात्रा बढ़ने लगती है, जिससे आपको ब्लड शुगर लेवल बढ़ सकता है। तो डायबिटीज वालों को गन्ने का रस गलती से भी नहीं पीना चाहिए और न ही ज्यादा मीठे चीजों का सेवन करना चाहिए। आगे हम लोग समझते हैं कि गन्ने का रस कब पीना चाहिए। वैसे तो गन्ने का रस पीने का कोई फिक्स टाइम नहीं होता है, आप कभी भी पी सकते हैं, लेकिन अगर आप गन्ने के रस का सेवन सुबह खाली पेट करते हैं तो यह आपके लिए बहुत ही अच्छा हो सकता है, क्योंकि सुबह खाली पेट गन्ने का रस पीने से डिहाइड्रेशन दूर होता है और आपको इंस्टेंट एनर्जी मिलती है। और अगर आप चाहें तो दोपहर को भोजन करने के दो तीन घंटे बाद गन्ने का रस पी सकते हैं। ये आपके पेट के लिए बहुत ही फायदेमंद हो सकता है। लेकिन जब हम तेज धूप से आकर सीधे बर्फ वाला गन्ने का रस पीते हैं, तब यह शरीर के टेम्परेचर से मेल नहीं खाता, जिससे शरीर का टेम्परेचर बिगड़ जाता है और हम बीमार पड़ने लग जाते हैं। यह हमारे पाचन तंत्र को बिगाड़ देता है, क्योंकि दुकान वाले बर्फ को जमाने के लिए साफ पानी का इस्तेमाल नहीं करते हैं और अगर बर्फ साफ पानी से नहीं जमाया गया है, पानी गंदा है, तो उससे भी आपको बहुत सारी बीमारियां हो सकती हैं। तो आपको बर्फ वाले गन्ने के रस को नहीं पीना चाहिए। आप चाहें तो घर पर गन्ने के रस को निकाल कर पी सकते हैं और गन्ने के रस को स्वादिष्ट बनाने के लिए आप नमक और अदरक का यूज कर सकते हैं, जिससे गन्ने का रस और भी ज्यादा स्वादिष्ट हो जाएगा और यह आपके पेट के लिए काफी ज्यादा फायदेमंद भी साबित हो सकता है। तो दोस्तों ये थे गन्ने के रस के फायदे। उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आया होगा। दोस्तों ये इन्फॉर्मेशन आपको कैसा लगा प्लीज आप कमेंट में जरूर बताएं। इसी प्रकार की तमाम वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, चैनल के साथ बने रहें, क्योंकि इस तरह की तमाम वीडियोस मैं लेकर के आता रहता हूं। मिलते हैं अगली Video में किसी और अच्छी इन्फॉर्मेटिव Video के साथ में।